पैरे दोस्तों नमश्कार आज का दो सुर्ण का भाईब दन पूंड नाज के दिन जो जन्मे वेक्ति at रिफ्षित होते हैं उनके काम कई बार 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 बंते हैं की रुकावटें पर एक वे इस तो टेक केर दुन में चले उड़के चले मस्त चले और पुरे गगन में फिरे लेकिन कहने के मतलब यह है कि थोड़ा सा अपना ध्यान भी आप रखें थोड़ी लापर वहीं ना करें इनके देटा पर 29-29 है कुछ चिंटाएं हैं जो उनके जीवन में आ रही लेकिन वह चिंटाएं भी धीरे धीरे खत्म हो जाएगी एक अच्छी स्थिती पे आप जाएंगे आने वाला समय है कहता है इसलिए थोड़ा टेक केर अपना ध्यान रखें और जो ज़्यादा चिंटाएं उनके विशे में ज्यादा ना सोचें तो बहतर होगा और अपने काम को करें जिसकी डिटाबर 3-12-13 वाले हैं वो सोच रहें कि धन कहां से आए और धन आने के लिए क्या किया जाए तो धन आने के लिए आपके पास एक छूटा सुपाया आप कर सकते हैं थोड़ा सा अन्न का दान और अन्न पे कुछ धन राशी रखके किसी गरीब एक्टी को करता हुआ और आगे बढ़ता हुआ तेजगती से आगे बढ़ना तो चाहता है लेकिन समय कहता है कि थोड़ा सा रूख के चले थोड़ा ध्यान दरें अटेक करने की मुद्रा में अंकचार जिसकी डिटाबर 5-14-23 उनके लिए जो आज का दिन है शुब है और बड़ी संग शुपता से उकता है धन से जुड़े चेतर पे उन्हें लाव होने के आशंका अर्थात धन से जुड़े चेतर पर लाव होगा चीज़ें अनुकूल होगे जिसकी डिटाबर 7-25 से आज के दिन आपको कुछ प्रकति से जुड़े अनमोल रहसे मिल सकते हैं नई चीज़ें म बढ़े तो आपके बढ़ पाएंगे जिसकी डिटाबर 9-18-23 धन से जुड़े 6 रुपे लगातार जो आप महनत कर रहे हैं बड़ा पुरसकार भी आपके पास आने को है तो दोस्तों यह हूँ चर्चा आंके एक से लेकर 9 तक की और आज के दिन 4 सितंबर की आपको आपके बहुत से जुड़ी आनने जान के रहे हैं तो आप मुझे संपर कर सकते हैं 7415114800.122 एकाल पंका जमाशुरी तैंक य। वर्मच